हेलो बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। Reasoning से बहुत ही महत्वपूर्ण एक्सरसाइज, Reasoning से भी हम आप लोगों को अब एक्सरसाइज के हिसाब से आप लोगों को वीडियो प्रदान करेंगे, जैसे कि वर्णमाला, एनालॉजी, ब्लड रिलेशन, घड़ी, कैलेंडर, कथन निष्कर्ष, कथन पूर्व धारणाएँ। तो Reasoning के पूरे संपूर्ण सिलेबस पर आप लोगों को हमारी वीडियो मिलेंगी, वो भी ट्रिक के साथ में, यानी कि हम आप लोगों को बहुत ही short ट्रिक के साथ में जो Reasoning है वो पढ़ाने वाले हैं। तो आप लोगों को ये वीडियो पूरी देखनी है, संपूर्ण देखनी है और प्रत्येक वो वीडियो देखनी है जो हम अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड करते हैं। आज का टॉपिक है alphabet series. अल्फ़ाबेट का मतलब तो देखिए, एक तो आपकी होती है हिंदी वर्णमाला, हिंदी वर्णमाला जिसमें आपके 52 लेटर होते हैं, जिसमें 11 स्वर और 33 व्यंजन होते हैं। वहीं अगर हम बात करें अल्फ़ाबेट, ये अंग्रेजी की वर्णमाला होती है। तो अंग्रेजी वर्णमाला, उसमें भी अल्फ़ाबेटिक सीरीज़, यानी आपके जो अल्फ़ाबेट वर्ड होते हैं, यानी कि जो आपके लेटर हैं इसमें कितने 26, ठीक है ना। तो 26 में आप लोग देखिए वॉवेल्स होते हैं 5, जिन्हें स्वर कहते हैं। कॉन्सोनेंट होते हैं आपके 21, जिसे व्यंजन कहते हैं। अगर आप लोगों से पूछे टोटल नंबर ऑफ वर्ण कितने हैं अंग्रेजी वर्णमाला में, तो 26, जिसमें से 5 वॉवेल और 21 कॉन्सोनेंट हैं। वहीं हिंदी वर्णमाला में 52 टोटल वर्ण होते हैं, ठीक है, जिसमें से 11 स्वर और 33 व्यंजन होते हैं। तो देखिए, अब हमारा टॉपिक Reasoning से है, तो जाहिर सी बात है हम इस वीडियो में अंग्रेजी वर्णमाला के बारे में सीखने वाले हैं, वो भी ट्रिक के साथ में सीखेंगे पूरी वर्णमाला को, ठीक है भैया। और इसमें भी आप लोग का रहेगा अल्फ़ाबेटिक सीरीज़। क्वेश्चन कैसे आप लोगों से पूछेगा? क्वेश्चन ऐसे पूछेगा, कौन सा अक्षर बाएं से नौवें के दाएं आठवां अक्षर होगा? कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला में दाएं से चौथे के बाएं पांचवा होगा? इस प्रकार के क्वेश्चन सीखेंगे इस पार्ट में। इससे अगले पार्ट में जो यहाँ से आगे के क्वेश्चन होंगे वो सीखेंगे। ये आज हम आप लोगों के लिए भाग फर्स्ट लेकर आए हैं। जब भाग सेकंड आएगा आप लोगों का, तो वो उसमें इससे आगे के जो क्वेश्चन होंगे वो आप लोगों को अपडेट के साथ में मिल जाएंगे। सबसे पहले हम ये चीज़ जानते हैं वर्णमाला के बारे में कि जो ए होता है वो कौन से नंबर पे होता है, बी होता है वो कौन से नंबर पे होता है, आप लोगों को पता होगा टोटल नंबर ऑफ लेटर हैं इसमें 26, जिसमें ए बी सी डी को आप लोग सभी जानते हैं। ए पहला लेटर होता है तो ए एक नंबर पे हो गया, बी दूसरा लेटर होता है, बी 2 नंबर पे होगा, सी तीसरा लेटर होता है और डी आपका चौथा लेटर होता है। इन सभी को आप लोग जानते हैं। पहले मैं आप लोगों को क्रम याद करा रहा हूँ, पहले क्रम याद करा रहा हूँ, उसके बाद में आप लोगों को मैं क्वेश्चन जो है वो सॉल्व कराऊंगा। क्वेश्चन रहेंगे आपके एमसीक्यू आधारित, यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, जैसा आप लोगों से आपके एग्जाम में पूछे जाने हैं। बहुत ही फाड़ू ट्रिक है, बहुत ही बेहतरीन ट्रिक है, वीडियो को स्किप मत करिएगा। ज़्यादा समय मैं आप लोगों को अल्फ़ाबेट नंबर याद कराने में बिल्कुल नहीं लगाऊंगा, बहुत जल्दी याद करा दूंगा। तो ए बी और सी और डी का सभी को पता होता है, ये 1 नंबर पे, ये 2 नंबर पे, ये 3 नंबर पे, ये 4 नंबर पे। अच्छा, एक वर्ड आप लोगों को याद रखना है, इजोती, ए ज्योति, ऐसे याद रखो, EJOTY, ए ज्योति, इजोटी। ये 5-5 के अंतराल वाले जो लेटर होते हैं उनको याद करने का तरीका होता है 5, 10, 15, 20 और 25। यानी अगर आप लोगों से ये पूछा जाए ई का क्रमांक क्या होता है, तो ई 5वें नंबर पे होती है वर्णमाला में, जे 10वें नंबर पे, ओ 15वें पे, आपका टी 20 नंबर पे और वाई होता है 25 नंबर पे। तो आप लोग एक से दो बार बोल दीजिए इसे, इजोटी ए ज्योति, इजोटी ए ज्योति, इस प्रकार से, ठीक है ना। इजोटी से 5-5 के क्रमांक आप लोग को याद हो जाएंगे, 5, 10, 15, 20, 25। वाई का भी आप लोग देखें तो वाई का आप लोग क्रमांक बता दें भाई, इजोटी के हिसाब से वाई 25वें नंबर पे है। ओ कौन से नंबर पे है? ओ 15वें नंबर पे है। टी कौन से नंबर पे? इजोटी में है, 20वें नंबर पे है, है ना। चलो, ई कौन से नंबर पे है? तो ई 5वें नंबर पे है, याद रखो। यही एक चीज़ और याद रखनी है आप लोगों को, अगर आप लोगों से पूछे कि भाई वाई का विपरीत क्या है, तो वाई योग हमेशा आप लोगों को 27 बनाना है। वाई होता है 25 नंबर पे, अब इसे 27 बनाना है तो वाई के साथ में क्या नंबर चलेगा? बी, क्योंकि बी होता है दूसरे नंबर पे। अगर आप लोगों से वाई का विपरीत पूछे तो आप लोग कहेंगे कि बी होता है, अगर आपको बी का विपरीत पूछे तो आप लोग कहेंगे वाई होता है। योग 27 बनाना है हमेशा विपरीत के लिए। तो 5-5 के फॉर्मेशन आप लोगों को याद हो गए इजोटी के हिसाब से। अच्छा जी, अब आएगा नंबर जे का, है ना, ए मतलब उसको सॉरी एफ का। एफ कुछ इस प्रकार से लिखा जाता है, देखिए तो एफ आप लोग इसमें यही याद करेंगे। देखिए एफ का क्रमांक याद करेंगे, एफ कुछ इस प्रकार से, अगर इसे मैं मिला देता हूं तो एफ खुद कह रहा है कि अगर मुझे इसे मिला दोगे तो मैं 6 बन जाऊंगा। तो एफ होता है 6 नंबर पे। एफ के बाद में आएगा जी। देखिए जी कुछ इस प्रकार से लिखते हैं, तो देखिए इसी में अगर मैं ये घुंडा लगा देता हूं तो देखिए 7 का बनता हुआ दिखाई दे गया, तो जी 7 नंबर पे होता है। एच कुछ इस प्रकार से लिखा जाता है, अगर मैं इसे मिला देता हूं, एच खुद कह रहा है कि मैं 8 हूं, अगर थोड़ा सा इस मेरे साथ छेड़छाड़ कर दो तो तो ये 8 नंबर पे होता है एच। एच के बाद में भाई एच हो गया 8 नंबर पे। आई कुछ इस प्रकार से लिखते हैं, कुछ महावीर, तो देखिए आई खुद बता रहा है कि मैं 9वें नंबर पे हूँ। कुछ आई इस प्रकार से लोग लिखते हैं, तो उसे अगर आप लोग ऐसे मिला दोगे तो अब ये 9 का ही इशारा देगा, तो 9 तक हो गया। अच्छा, जे कहाँ से याद रखना, इजोटी 5 10, तो जे होता है 10 नंबर पे। अच्छा, जे तक याद हो गया आपको। जे के बाद में के का नंबर आएगा। देखिए के कुछ इस प्रकार से लिखा जाता है, तो के खुद बताएगा। एक डंडा तो ये हो गया, और एक अगर ये मैं सीधा कर देता हूँ कुछ इस प्रकार से, तो एक का बनता हुआ ये दिखाई दे जाएगा। देखो ये बनता हुआ दिखाई दे रहा, तो 1 और 1 11 हो जाएंगे, तो के 11वें नंबर पे होता है। के के बाद में आएगा एल। एल होता है आपका 12वें नंबर पे। कैसे याद रखोगे, ये एल है, अगर एल के साथ में मैं कुछ इस प्रकार से थोड़ा सा छेड़छाड़ कर देता हूँ तो आप कहेंगे सर 2 बनता हुआ दिखाई देगा। अब 2 पे तो हो नहीं सकता क्योंकि 2 पे हम बी पढ़ के आए हैं, तो फिर एल कौन से नंबर पे है, 12। अगर इसे ऐसे मिला दोगे 2 बन जाएगा एल का। एल तक हो गया। एल के बाद में एम, और एम में देखिए अगर आप लोग थोड़ा सा बस इसे करेक्शन करके घुमा के लिख दोगे तो खुद देखिए ये एम ही तो है, एम में खुद उल्टा 3 लिखा हुआ है, ये रहा 3। अब ये 3 पे नहीं हो सकता क्योंकि 3 पे हमने सी पढ़ लिया। फिर कौन से नंबर पे है एम, 13 नंबर पे। एन देखिए कुछ इस प्रकार से एन लिखा जाता है, एन का क्रमांक होता है 14वां। कैसे याद रखोगे, एन लिखा हुआ अगर थोड़ा सा मैं इसे ऐसे कर दूँ तो 4 का आंकड़ा बन जाएगा, 4 का। एन में थोड़ा सा आंकड़ा मैंने ऐसे लगाया, थोड़ा सा डंडा लगाया तो 14 नंबर पे हो गया एन। अब आप कहेंगे 14 कहाँ है, तो 4 ही नंबर बन रहा है, तो 4 नंबर पे हम लोग डी पढ़ के आए हैं, उतना तो आपको याद है, तो 14 नंबर पे एन हो गया। J K L M N, N तक हो गया। एन के बाद में ओ कहाँ से याद रखोगे, ओ, तो ओ याद रखोगे E J O T Y से, 5 10 15 20 25, ठीक है, ओ तक हो गया। ओ के बाद में नंबर आएगा दोस्त पी का। पी कुछ इस प्रकार से लिखा जाता है, तो देखिए पी में खुद 6 लिखा हुआ है, उल्टा 6, तो पी खुद 6 की तरफ इशारा दे रहा है। अब ये 6 पे हो नहीं सकता क्योंकि 6 पे तो हम लोग कुछ इस प्रकार से मिला के एफ पढ़ के आए हैं, तो फिर पी कौन से नंबर पे है, 16 नंबर पे है। अच्छा, 16 के बाद में 17वें नंबर पे कौन सा है, तो देखिए 17वें नंबर पे आपका देखिए जी हम लोग 7 पे पढ़ चुके हैं। ये आएगा क्यू। क्यू कुछ इस प्रकार से लिखा जाता है, तो देखिए अगर मैं इसमें डंडा लगा देता हूँ तो देखिए 7 का आंकड़ा बनता दिखाई देगा। अब 7 तो हम यहाँ भी पढ़ के आए हैं 7, तो ये 7वां नंबर था, और यहाँ भी 7 है, तो ये 7 नहीं हो सकता क्योंकि ये थोड़ा सा दूर है, इसलिए 17वें नंबर पे हो जाएगा आपका क्यू। क्यू तक आ गए। आर देखिए, आर कुछ इस प्रकार से लिखा जाता है और आर का क्रमांक जो होता है वो 18वें नंबर पे होता है। कैसे बनाओगे, अगर आर के निचले वाले डंडे को बना दोगे कुछ इस प्रकार से तो क्या बन गया ये 8 सा बनता हुआ दिखाई देगा। देखिए रियल शेप तो बनेगी नहीं, कभी आप लोग ये कह रहे हो भाई बिल्कुल रियल बना के दिखा दो, रियल शेप नहीं बनेगी, है ना। तो आर का नंबर आपका जो वर्णमाला होती है अंग्रेजी उसमें 18वें नंबर पे होता है, और एच का होता है 8वें नंबर पे। एच भी पढ़ के आए हैं हम 8वें नंबर पे, और यहाँ 18वें नंबर पे आर आ जाएगा।
आर के बाद में नंबर आएगा दोस्त एस का। एस देखिए इस प्रकार से लिखा जाता है। अगर इसी के साथ हम लोग छेड़छाड़ कर दें, देखिए कुछ इस प्रकार से 9 सा बनता हुआ दिखाई दे गया। अब आप लोग कहेंगे सर 9 बन गया, अब 9 पे तो हम लोग ये आई पढ़ के आए थे, तो ये फिर कौन से नंबर पे, ये 19वें नंबर पे है, 9 पे ना हो गए। क्लियर हो गया भाई। तो यहाँ तक हो गया एस तक। एस के बाद में आएगा टी। तो टी कहाँ से याद रखना था, EJOTY से, इजोटी से, 5 10 15 20 25, तो टी तक हो गया। टी के बाद में नंबर आएगा यू का। देखिए यू कुछ इस प्रकार से लिखा जाता है कर्सिव में। अगर मैं इस डंडे को थोड़ा सा ऐसे मिला देता हूँ तो देखिए यहाँ 2 का मुझे बनता हुआ दिखाई दे जाएगा, ये 2 का बनता हुआ दिखाई दे जाएगा और ये 1 का बनता हुआ दिखाई दे जाएगा। तो यू होता है 21वें नंबर पे। वी देखिए कुछ इस प्रकार से बनता है वी, है ना। अगर मैं थोड़ा सा इसे कुछ इस प्रकार से घुमा देता हूँ वी को, ये देखिए दो, इसको मैं घुंडी को घुमा देता हूँ तो 2 का आंकड़ा तो ये बनता हुआ दिखाई दे रहा है 2 का, है ना। और इसमें भी घुंडी लगी हुई है तो 2 का आंकड़ा आपको यहाँ से भी बनता हुआ दिखाई देगा। तो ये भी कितने नंबर पे होता है, वी 22 नंबर पे होता है। डब्लू देखिए, डब्लू तो देखिए डब्लू में खुद 3 लिखा हुआ है। देखिए एक था एम, एम में खुद 3 था तो वो 13 पे नंबर पे था। डब्लू में भी 3 लिखा हुआ है, डब्लू में भी 3 शामिल है, तो ये 23वें नंबर पे है, तो डब्लू तो हो गया। अच्छा ये देखिए एक्स कुछ इस प्रकार से लिखा जाएगा, ये चारों ओर संकेत कर रहा है एक्स, तो चारों ओर संकेत कर रहा है यानी चारों दिशा नहीं, 4 का आंकड़ा आ रहा है, तो ये 24वें नंबर पे हो जाएगा, ठीक ना। या आप लोग ऐसे करिए, 24 घंटे के चक्र को बना रहा है ये जो एक्स है, 24 घंटे के चक्कर को, तो 24 नंबर इसका हो गया। 25 नंबर कहाँ से याद रखना था, EJOTY, इजोटी, है ना। तो देखिए 25 नंबर पे क्या होती है, 25 नंबर पे वाई और 26 नंबर पे जेड होता है, ये आप सभी लोग जानते हैं। तो कुछ ही समय लगा, हमने याद कर लिया वर्णमाला में कौन सा नंबर या कौन सा लेटर किस क्रम पे आता है। अगर मैं कहने लगूं पी कौन से नंबर पे आता है, पी, तो आप लोग कहेंगे सर पी 16 नंबर पे आता है क्योंकि 6 बन रहा है। एच, एच देखो ये यहाँ से यहाँ ढका था, एच 8वें नंबर पे आता है। आर, तो आर में भी यहाँ से यहाँ लगाया था, आर 18 नंबर पे आता है, है ना। इस प्रकार से आप लोग बना बना के अपना रिवीजन कर लीजिएगा। अब मैं आ जाता हूँ इस वीडियो के मेन कार्य के ऊपर। तो देखिए यहाँ से आप लोगों को alphabet series से क्वेश्चन जो पूछे जाने हैं, है ना, वो किस किस तरह के पूछे जाने हैं। यहाँ से लगभग 8 तरह के सवाल आप लोगों के बनेंगे। कितने सवाल बनेंगे? 8 तरह के सवाल। कुछ सवाल ऐसे होंगे जो वर्णमाला के क्रम के अनुसार होंगे, जैसे कि ए बी सी डी, है ना। वर्णमाला का क्रम क्या होता है? तो देखिए वर्णमाला का क्रम है आपका बाएं से दाएं, यानी जो आपकी वर्णमाला लिखी जाती है देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, क्योंकि हिंदी की लिपि क्या है, देवनागरी लिपि है। चलो तो देखिए देवनागरी लिपि का मतलब होता है बाईं ओर से दाईं ओर, और जो अंग्रेजी की लिपि होती है वो रोमन लिपि होती है, ये भी पूछ सकता है आप लोगों से। तो वर्णमाला के क्रम अनुसार, तो देखिए जैसे कि वर्णमाला में A B C D E, है ना, ऐसे ही एक्स वाई जेड।
तो कुछ क्वेश्चन आप लोगों से वर्णमाला के क्रम के अनुसार पूछे जाएंगे। अच्छा, वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा कर भी कुछ क्वेश्चन आप लोगों से पूछेगा। ऐसे बोल देगा वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिख दिया जाए तो कौन सा अक्षर बाएं से, है ना, बाएं से चौथा, और ऐसे पूछ लेगा वर्णमाला के क्रम के अनुसार कौन सा लेटर बाएं से पांचवे के दाएं छठा होगा, कभी ऐसे भी पूछ सकता है। इसमें पूछेगा वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिख दिया जाता है तो कौन सा लेटर, है ना, बाएं से पांचवा होगा, बाएं से छठा होगा। अगला यहां से आप लोगों को क्वेश्चन इवन और ओड में भी पूछे जाने हैं, जैसे कि वर्णमाला के इवन यानी कि सम लेटर के अनुसार, सम लेटर देखिए प्रथम सम संख्या कौन सी है, 2, दूसरी 4, 6, 8, अर्थात जो संख्या 2 से कट जाए या 2 के मल्टीपल आ जाएं तो वो आपकी क्या होती है, वो सम संख्या होती है, ठीक है ना। तो देखिए जैसे कि बी 2 नंबर पे होता है, डी 4 पे, एफ 6 पे। तो कुछ आपके सम डिजिट के अनुसार भी आप लोगों से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कुछ आप लोगों से क्वेश्चन आपके ओड यानी कि विषम लेटर के अनुसार ही पूछे जाएंगे, ठीक है ना। जैसे कि A C E Y W, है ना। ये क्वेश्चन नहीं है, ये केवल मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि इस टाइप के क्वेश्चन बनेंगे। आपसे कहेगा वर्णमाला को विषम लेटर के अनुसार लिख दिया जाता है, या आप लोगों से पूछेगा वर्णमाला को शुरू करते हुए पहला अक्षर, तीसरा अक्षर, चौथा अक्षर इन्हें हटा दिया जाता है। इस प्रकार के क्वेश्चन भी पूछेगा आप लोगों से। आगे अर्धांश से भी आप लोगों से क्वेश्चन हम लोग कराएंगे, अर्धांश से भी आप लोगों को क्वेश्चन पूछेगा। जैसे बोल देगा प्रथम व द्वितीय अर्धांश को विपरीत क्रम में लिखने पर, अर्धांश का मतलब क्या होता है, टोटल नंबर ऑफ लेटर होते हैं 26, है ना। ए से और जो आपका ए से एम होता है ये प्रथम अर्धांश होता है, है ना, और अगला जो एन से जेड होता है ये द्वितीय अर्धांश होता है। इसमें बोला है प्रथम अर्धांश और द्वितीय अर्धांश दोनों को विपरीत क्रम में लिख दिया जाता है, तो कौन सा लेटर फलाने लेटर से फलाना होगा, इस प्रकार से। तो देखिए अगला, प्रथम अर्धांश को विपरीत क्रम में तथा द्वितीय अर्धांश को क्रम अनुसार लिखा जाता है। तो देखिए प्रथम अर्धांश यानी कि ए और एम को उल्टा लिख दिया, विपरीत क्रम में लिख दिया, तथा द्वितीय जो अर्धांश होता है उसे वर्णमाला के क्रम अनुसार यानी कि एन से जेड लिखा। इस प्रकार से क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछने वाला हूं। प्रथम अर्धांश को क्रमानुसार यानी कि देखिए ए से एम ये प्रथम अर्धांश क्रमानुसार है और द्वितीय अर्धांश को विपरीत क्रम में लिख दिया जाता है, तो कौन सा लेटर बाएं से चौथा या बाएं से पांचवें लेटर के बाएं छठा होगा, कुछ इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। और आठवें नंबर में हम पूछेंगे अल्फा न्यूमेरिक, है ना, अल्फा न्यूमेरिक सीरीज से आप लोगों से क्वेश्चन। तो हम आप लोगों को जो 8 तरीके के क्वेश्चन कराए हैं इसमें मैं आप लोगों को सभी टाइप के क्वेश्चन करा के चलूंगा।
वीडियो भाग 1 की जगह 2 बन जाए, 3 बन जाए, डजेंट मैटर, लेकिन नॉलेज ऐसी मिल जाएगी आप लोगों को कि बहुत ही बेहतरीन। चलिए अब हम एक्सरसाइज की तरफ बढ़ते हैं। इसमें जब आप लोगों से क्वेश्चन में, जो मैं आप लोगों को पहली टाइप के क्वेश्चन कराने वाला हूँ, इसमें जब हम पहली टाइप के क्वेश्चन कर रहे होंगे, जब दो बार बाएं बाएं की बात हो, इसे मैं फॉन्ट को चेंज कर ले रहा हूँ, एक सेकंड रुकिए जरा। जब बात हो क्वेश्चन में एक बार बायां फिर बायां, है ना, जैसे कि आप लोगों से क्वेश्चन बोले अंग्रेजी वर्णमाला में कौन सा लेटर बाएं से छठे के बाएं सातवां होगा। यहाँ दो बार बाएं बाएं की बात करिए, जब दो बार बाएं बाएं की बात हो तो हमेशा दोनों बार क्या हो जाएगा, दोनों बार के माइनस हो जाएंगे। अच्छा, जब दाएं दाएं की बात हो तो भी दोनों हमेशा क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। जब दो दाएं दाएं की बात करें, मान के चलिए किसी ने कहा बाएं से छठे या बाएं से आठवें लेटर के बाएं दूसरा, ऐसा बोला बाएं से आठवें के बाएं दूसरा लेटर कौन सा होगा, तो ऐसी कंडीशन में हम क्या करेंगे, दोनों का अंतर ले लेंगे, यानी कि बाएं से छठा लेटर इसका उत्तर हो जाएगा, है ना। ये तो मैं ट्रिक आगे आप लोगों को बता के चलूंगा। चलिए अगला देखिए, जब दो बार दाएं दाएं की बात हो कि भाई अंग्रेजी वर्णमाला में कौन सा लेटर दाएं से 10वें के दाएं पांचवा होगा, 10वें के दाएं पांचवा, तो ऐसी कंडीशन में भी हम इन दोनों का अंतर लेंगे, दाएं दाएं, यानी कि 10 माइनस 5 बराबर क्या बचा, 5, और किसका बचा है, दाएं से 5। तो ऐसे में जो 5 बचा है इसे हम हमेशा 27 से घटा कर लेंगे, है ना, इसे हम लोग सीधा कर लेंगे। 27 से क्यों घटाते हैं हम, क्योंकि हम बैक से देख रहे हैं, पीछे से, है ना। अच्छा, इसे अगर हम 27 से घटा लेंगे तो इसका क्रमांक सीधी तरफ से निकल के सामने आ जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं इसी क्रम में और बताएंगे, जब एक बार बाएं की बात होगी एक बार दाएं की बात होगी तो हमेशा प्लस बाएं होगा, यानी कि आप लोगों को लेफ्ट और राइट हमेशा जोड़ देने हैं। लेफ्ट लेफ्ट की बात हो तो हमेशा माइनस लेफ्ट रखना है, दाएं दाएं यानी राइट राइट की बात हो तो हमेशा राइट रखना है, वो भी माइनस में, और जो भी आपका आएगा उसे 27 से घटाकर उत्तर करना है। अब जब दो बार मतलब एक बार दाएं की बात हो एक बार बाएं की बात हो तो हमेशा क्या करना है, प्लस में दाएं, है ना, एक बार दायां है एक बार बायां। एक चीज़ कॉमन है, जिससे शुरुआत होगी वह यहाँ पहले रखना है, जिससे शुरुआत होगी वो हमेशा आप लोगों को पहले रखना है। जैसे अगर ये बोल दिया ना कि दाएं से छठा, तो आप लोगों को दायां पहले रखना है, दाएं से छठे के बाएं पांचवा लेटर, तो वहां दाएं से शुरुआत करिए, जिससे शुरुआत की जाएगी वही हमेशा यहाँ आएगा। अगर बाएं दाएं की बात या दाएं बाएं की बात है तो हमेशा ये आपस में प्लस हो जाएंगे, अगर दायां है तो 27 से हमेशा माइनस होगा, 27 से घटाना है। समझने की कोशिश करिए, क्वेश्चन आगे आप लोगों के सामने जब मैं कराऊंगा तो क्वेश्चन से आप लोग आसानी से कर पाओगे। देखिए अंग्रेजी में आप लोग समझिए, जब लेफ्ट लेफ्ट की दो बार बात होगी तो हमेशा माइनस लेफ्ट होगा, यानी कि दोनों लेफ्ट आपस में घट जाएंगे और हम लोग उनका जो बचे हुए का शेष का बाईं तरफ से जो क्रमांक होगा, जो लेटर होगा, उसे उत्तर कर देंगे। दो बार राइट राइट की बात होगी तो हमेशा माइनस राइट होगा दोनों। एक बार बोल दिया कि राइट से 18वें के राइट, यानी कि दाएं से 18वें के दाएं 9वां अक्षर कौन सा होगा, तो ऐसी कंडीशन में दोनों अंतर हो जाएगा और ये जो बचा हुआ है ये राइट का 9वां हो जाएगा। जब राइट से देख रहे होंगे तो हम 27 से घटा देंगे तो कितना आ जाएगा 18, और 18 नंबर पे होता है आर, तो इस प्रकार से आर इसका उत्तर चला जाएगा। जब एक बार लेफ्ट की बात हो, एक बार राइट की बात हो, तो वहाँ हम लोग लेफ्ट लेंगे। जो पहले यहाँ आया है उसे हम लोग पहले रखेंगे और रखेंगे क्या, लेफ्ट राइट की बात है तो प्लस में रखेंगे। जैसे कि यहाँ राइट यहाँ लेफ्ट आया है, ठीक है ना, राइट से शुरुआत हुई है तो राइट हम लोग पहले रखेंगे। अच्छा, एक दूसरे विपरीत हैं तो हमेशा प्लस रखेंगे विपरीत में। दोनों एक जैसे हैं तो हमेशा माइनस रखेंगे, एक जैसे हैं और दोनों विपरीत हैं तो हमेशा आप लोग प्लस रखेंगे। बस ये चीज़ याद रखनी है, शुरुआत किससे हुई है। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए स्क्रीन पे आ चुका है। कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से 15वें के बाएं छठा लेटर होगा, है ना। कर आप लोग इसे ABCD बना के भी सकते हैं, लेकिन ABCD बनाना कर और सिखाने के लिए नहीं आया हूं मैं, आप लोग को शॉर्ट देने के लिए आया हूं। तो आप लोगों को क्या पकड़ना है, कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से 15वें के बाएं छठा होगा। तो हमेशा मैंने एक चीज़ आप लोगों को सिखाई है कि बाएं बाएं की बात है तो बाएं बाएं की बात हमेशा क्या करना है, माइनस करना है। 15 में से 6 गए तो कितने बचे, 15 में से 6 गए तो आप लोग कहेंगे सर 9 बचे। अच्छा, किससे शुरुआत की थी, बाएं से शुरुआत की थी, तो बायां से 9वां अक्षर देख दीजिए, बाएं से 9वां, बाएं से 9वां कहेंगे सर आई होता है बाएं से 9वां। तो इस प्रकार बिना कलम उठाए भी आप लोग इस सवाल का आंसर कर सकते हैं। आप लोग तरीका से कैसे जमाओगे, आप लोग लिखिए लेफ्ट से 15वां लेटर और लेफ्ट से छठा लेटर, है ना, दोनों लेफ्ट लेफ्ट की बात है तो हमेशा लेफ्ट आएगा, किस में आएगा, माइनस में आएगा, दोनों का अंतर करिए, 15 में से 6 गए तो 9 बचे और लेफ्ट से 9वां जो लेटर होता है दोस्त वो 9 नंबर पे आई आता है। तो मैंने आप लोगों को केवल इतना सिखाना है, अगर बाएं बाएं हैं तो दोनों का आप लोग अंतर कर दीजिए क्वेश्चन में ही, कलम भी मत चलाइए, मत लिखिए लेफ्ट राइट भी अपने क्वेश्चन में, तो भी आप लोग आंसर कर पाएंगे। चलिए इसी प्रकार से क्वेश्चन नंबर 2 देखेंगे। कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से 7वें के बाएं चौथा अक्षर होगा? बाएं से, यहां भी बायां है, यहां भी बायां है, दोनों बाएं बाएं का अंतर कर दीजिए, 7 और 4 दोनों का अंतर क्या आएगा, 3। किससे शुरुआत हुई इसे याद रखिए, बाएं से शुरुआत हुई। लेफ्ट से तीसरा लेटर इस सवाल का उत्तर है। लेफ्ट से तीसरा लेटर क्या होगा सर, तो बताइए फटाफट से।
बाएं बाएं की बात है, जब बाएं बाएं की बात हो तो क्या आएगा? बाएं बाएं की बात हो तो लेफ्ट से आपका आएगा तीसरा लेटर, और तीसरा लेटर एक ऑप्शन बना लीजिए इसमें सी, है ना, एक ऑप्शन इसमें सी बना लीजिए, क्योंकि लेफ्ट से तीसरा लेटर हमेशा सी होता है। इस क्वेश्चन में थोड़ी सी मतलब ऑप्शन वाली मिस्टेक है, तो आप लोग उसे करेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका सी उत्तर बिल्कुल सही हो जाएगा दूसरे नंबर में। समझ में आ रहा है? अगर ऐसे नहीं जमाना तो आप लोग जमा लीजिए इस प्रकार से, बाएं से सातवां, लेफ्ट से सातवां, ठीक है। अच्छा, और उसके भी बाएं चौथा लेटर, तो ये भी अगला बाएं बोला है, बाएं चौथा लेटर, दो बार बाएं बाएं की बात, तो दो बार बाएं बाएं की बात है, हमेशा बाएं में रखोगे। बायां किस में जाएगा? माइनस में जाएगा। 4 और 7 दोनों का अंतर क्या आएगा? 3 आएगा। तो लेफ्ट से तीसरा लेटर देखिए, अंग्रेजी वर्णमाला में लेफ्ट का मतलब ए बी सी की तरफ से देखें तो 1 2 तीसरा लेटर कौन सा जाएगा दोस्तों? सी ही जाएगा, इसलिए सी ऑप्शन मैंने बनवाया है आप लोगों का। चलिए सवाल नंबर 3 को करते हैं। कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला में दाएं से 10वें के दाएं छठा लेटर होगा? देखिए यहाँ एक चीज याद रखनी है, दाएं से 10वें और यहाँ दाएं से छठा। ये कहना चाह रहा है कौन सा अक्षर है ऐसा जो अंग्रेजी वर्णमाला में दाएं से 10वें के दाएं छठा होगा। दाएं से 10वां, दोनों एक जैसी कंडीशन। मैंने आप लोगों को एक चीज सिखाई थी, जब दोनों एक जैसे हों तो हमेशा आप लोग को माइनस करना है। दोनों एक जैसे तो 10 और 6 का अंतर करिए, 10 और 6 का अंतर आएगा सर 4, राइट से 4। अब राइट से हमेशा देखने के लिए मैंने आप लोग को एक चीज़ सिखाई थी, जब आप लोग राइट का मतलब इधर साइड से वैल्यू देख रहे हैं तो हमेशा 27 से माइनस आपको करना है। 27 माइनस राइट की जो वैल्यू है उसे आप लोग माइनस करिए, कितना आया आपका? आया 23। और 23 नंबर पे क्या होता है? तो 23 नंबर पे दोस्त डब्लू होता है। तो इस प्रकार से आप लोग इसका उत्तर डब्लू बिल्कुल राइट कर देंगे। तो आराम से कर सकते हो इस क्वेश्चन को, ABCD आप लोगों को लिखने की आवश्यकता नहीं है। दोनों का अंतर देख लीजिए, दाएं दाएं एक जैसी कंडीशन है, 10 और 6 दोनों का अंतर जाएगा 4, लेकिन वैल्यू रहेगी राइट की, क्योंकि राइट की बात है। दाएं ओर से जब आप हम लोग देख रहे हैं तो दाईं ओर से देखने के लिए हमेशा आप लोगों को 27 से माइनस कर लेना है। 27 से जैसे ही 4 को माइनस करेंगे 23 आएगा, और 23 नंबर पर जो होता है आपका लेटर वो डब्लू होता है। ये 27 में से माइनस क्यों कर रहे हैं? 27 में से माइनस हम इसलिए कर रहे हैं, हम उसका बाईं तरफ से क्रमांक जान ले रहे हैं, क्योंकि बाईं तरफ से क्रमांक जानना थोड़ा सा इसलिए ज़्यादा जरूरी बन जाता है क्योंकि जो आपकी वर्णमाला है वो बाईं ओर से दाईं ओर ही लिखी जाती है, इसलिए। अगला देखिए क्वेश्चन, कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला में दाएं से 15वें के दाएं 9वां अक्षर होगा? दोनों में बात कैसी है? दाएं दाएं की, यहाँ भी दायां यहाँ भी दायां, तो दाएं दाएं हमेशा आपस में माइनस हो जाएंगे, दाएं दाएं माइनस हो जाएंगे, यानी 15 में से 9 जाएंगे, कितने बचेंगे? 6। तो आप लोग कहेंगे सर राइट से 6 बचा। अब राइट से यानी कि दाईं तरफ से छठा लेटर, यानी कि जेड की तरफ से छठा लेटर है ना, ये लिखा जाता है ना भाई आपका O P Q R S T U V W X Y Z, यानी जेड की तरफ से कौन सा लेटर छठा, एक letter, दो letter, तीन letter, चार लेटर, पांच लेटर, छह लेटर। तो देखो ये आपका लेटर आएगा। तो आप लोगों को क्या करना है, डायरेक्टली इनको लिखने की आवश्यकता नहीं है। 27 से हमेशा माइनस करिए, 27 माइनस 6 21 नंबर, और 21 नंबर पे क्या होता है, 21 नंबर पे यू आपका बिल्कुल इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। तो अगर आप लोग सीख रहे हैं ध्यान से तो बिल्कुल बहुत ही बढ़िया होगा। दोबारा से देख लीजिए, जब एक जैसे आ जाएंगे तो हमेशा माइनस करना है। देखिए दाएं दाएं की बात तो हमेशा माइनस करा, जब एक दूसरे के विपरीत आ जाएंगे दाएं बाएं बाएं दाएं, तो जिससे पहले शुरुआत होगी उसे हम लोग यहाँ रखेंगे, प्लस में दोनों को जोड़ देंगे। दाएं से शुरुआत हुई दायां यहाँ, प्लस आप लोगों को इनको जोड़ देना होगा। चलिए पांचवें नंबर क्वेश्चन पे आ जाइए। कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से 10वें के दाएं छठा होगा? आपकी बार करेक्शन हो गया क्या? एक बार सर बाएं की बात करिए, हमें ये चीज़ तो कॉमन याद रखनी है, शुरुआत को हमेशा सबसे पहले हमें लिखना है कि शुरुआत हुई है इससे, ठीक है, जिससे शुरुआत होती है प्रायिकता उसे ही मिलती है इसमें। जैसे कि बाएं से 10वें के दाएं छठा, तो बाएं दाएं की बात है, दोनों विपरीतार्थक हैं। तो देखो पहली बार बायां आया है, दूसरी बार दायां आया है, ऐसे में प्लस में बाएं रखना है, है ना। तो 10 और 6 कितने हो जाएंगे, 16। किसकी वैल्यू है, लेफ्ट से 16वां अंक देखिए, लेफ्ट से 16वां कौन सा हो जाएगा, पी। तो आप लोग इसे बहुत आसानी के साथ में इसका उत्तर कर जाओगे कि सर इसका उत्तर पी है। अगर आप लोगों को तरीके से चलना है, सॉरी, अगर आप लोगों को तरीके से चलना, तरीके से कैसे चलोगे, देखो लेफ्ट से 10वां और राइट से छठा, जिससे शुरुआत होती है उसे हमें हमेशा प्रायिकता मिलती है, तो लेफ्ट को प्रायिकता मिलेगी, लेफ्ट बराबर है ना। जब एक दूसरे विपरीत हो तो हमेशा मैंने जोड़ने के लिए बोला लेफ्ट से 16वां, यानी कि अगर हम लेफ्ट की मतलब एक ही तरफ से देखें ए बी सी डी इसी प्रकार से, तो 16वां लेटर चाहिए मुझे, और 16वां लेटर सर पी होता है, बिल्कुल सही है। चलिए सवाल नंबर 6 पे आ जाइए। कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से 18वें के दाएं 7वां होगा? शुरुआत किससे हुई है सर? शुरुआत हुई है बाएं से, तो लिख लो अपनी शुरुआत जिससे हुई है, लेफ्ट से शुरुआत हुई है, है ना। और दूसरा है दायां, तो बाएं दाएं आपस में जुड़ जाएंगे, 18 7 कितना हो जाएगा, 25, है ना। तो आप लोग डायरेक्टली इसकी वैल्यू रख सकते हैं लेफ्ट से 25वां लेटर, तो लेफ्ट से 25वां लेटर कौन सा होता है सर, वाई होता है। तो इस प्रकार से बी ऑप्शन आप लोगों का बिल्कुल सही हो जाएगा इसका। अगर आप लोग तरीके से चलते हैं, इसके अनुसार चलते हैं, सबसे पहले बाएं की बात हुई है तो देखो बायां, फिर दायां, तो प्लस बाएं, यानी कि लेफ्ट से शुरुआत करनी है, ठीक ना। और लेफ्ट से 18 आपका एक हो जाएगा, लेफ्ट से 18वां, ठीक है ना, लेफ्ट से 7वां, वैल्यू मिलेगी लेफ्ट को, लेफ्ट 18 7 कितने हो जाएंगे 25, लेफ्ट से 25 अंक वाई होता है। चलिए आगे आइए जरा, कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला में दाएं से 16वें, अब की बार क्वेश्चन चेंज है, दाएं से 16वें के बाएं 8वां होगा। एक बार दाएं की बात करिए, प्रायिकता किसे मिलेगी, दाएं वाले को, है ना, और दूसरा है बाएं, आप सीधी सी बात है जुड़ेंगे। देखिए दाएं बाएं क्या होता है, प्लस में दाएं, यानी कि दाएं को प्रायिकता मिलेगी, दोनों जुड़ जाएंगे। तो 16 और 8 कितने हो जाएंगे, 24। किसको वैल्यू मिलेगी, राइट को। तो राइट से 24वां लेटर कौन सा होगा, और जब राइट से हम लोग किसी की वैल्यू देख रहे हैं तो हमेशा 27 से माइनस करेंगे, 27 माइनस 24 आपका बचेगा 3, 3 नंबर पे होता है सी। इस सवाल का आंसर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर माना जाएगा। चलिए सवाल नंबर 8 पे आ जाते हैं। कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से 9वें के दाएं 5वां अक्षर होगा? बाएं से 9वें, प्रायिकता किसको मिलेगी, बाएं को, लेफ्ट को मिलेगी प्रायिकता। 9वें के दाएं 5वां अक्षर होगा, ठीक ना। तो कौन सा लेटर अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से 9वें के दाएं 5वां, तो 9 और 5 कितने हो जाएंगे, 14 हो जाएंगे। लेफ्ट को प्रायिकता मिल जाएगी, ये हो गए 14, है ना। तो 8वें नंबर में आप लोगों का सही आंसर एन जाएगा, लेकिन एन कोई ऑप्शन यहाँ पे है नहीं क्योंकि मैंने टाइप करें ये सी नंबर में आप लोग एक ऑप्शन एन और बना लीजिएगा, करेक्ट कर लीजिएगा इस क्वेश्चन को, ठीक है भैया। चलिए क्लियर हो गया। अगर आप लोग तरीके से चल रहे हैं तो तरीका भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। बाएं से 9वां हमेशा लिखिए लेफ्ट से 9वां, दाएं से 5वां यानी कि राइट से 5वां। अच्छा, शुरुआत किससे हुई है, लेफ्ट से, तो लेफ्ट को प्रायिकता मिल जाएगी, है ना। लेफ्ट को प्रायिकता मिली, दोनों जुड़ जाएंगी, 9 और 5 14, यानी कि एक ही ओर से 14वां नंबर कौन सा होता है, तो एक ही ओर से 14वां नंबर एन होता है, जिसे आप लोग एक ऑप्शन बना सकते हैं। अगला देखिए 9वां नंबर, कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से 11वें के दाएं 7वां अक्षर होगा? अब शुरुआत किससे हुई है, बाएं से, तो लेफ्ट जिसे शुरुआत हो उसे लिखो सबसे पहले। बाएं से 11वें के दाएं 7वां, एक बार बायां एक बार दायां, आपस में जुड़ जाएंगे। 11 7 कितना हो जाएगा, 18, और लेफ्ट से 18वें नंबर पे कौन सा होता है, आर। कौन सी ऐसी ट्रिक है जो इसे 5 सेकंड में हल कर देगी? आपके पास में यदि ये तरीका है तो ये 5 सेकंड में ही हल होगा, तो आर बिल्कुल सही आंसर है। आगे आइए, कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला में दाएं से 7वें के बाएं 10वां अक्षर होगा? आप लोग कहेंगे सर दो ही बात होंगी दाएं बाएं की, इससे ज़्यादा नहीं हो सकती क्या? बिल्कुल होंगी, आगे सिखाने वाला हूँ वो भी। तो दाएं से 7वें के बाएं 10वां अक्षर, शुरुआत हुई है राइट से, दाएं से शुरुआत हुई है उसे लिखिए। एक बार दायां है दूसरी बार बायां है, जोड़ दो दोनों को, 10 और 7 कितने हो जाएंगे, 17, है ना। राइट से 17वां, और जब राइट से देख रहे हो तो 27 से माइनस कर लो इसे, 27 माइनस 17 कितना बचा, 10, और 10 नंबर पे होता है दोस्त जे, क्योंकि ई जो टी है ना, कि ई 5 पे और जे 10 पे, तो जे बिल्कुल सही आंसर है इस सवाल का।
11वां नंबर क्वेश्चन और देखो, फिर मैं क्वेश्चन चेंज कर दूंगा। कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला में दाएं से 13वें के दाएं चौथा अक्षर होगा? शुरुआत किस हुई है? दाएं से, राइट को प्रायिकता मिली, दाएं से 13वें लेटर और के दाएं है ना चौथा अक्षर, दोनों बार दाएं दाएं, तो आप कहेंगे माइनस दाएं, तो दोनों में से माइनस हो जाएगा, 13 और 4 का अंतर कितना आ जाएगा? 9। राइट से 9वां लेटर चाहिए मुझे, राइट से यानी कि 27 से घटा लो, इसे सीधा कर लो, 27 माइनस 9 कितने आ जाएंगे? 18। और 18 नंबर पे क्या होता है दोस्त? आर होता है, क्योंकि हमने इसे सीधा कर लिया है ना, दाएं से ना देख के हमने जेड की तरफ से ना चल के आते हुए हमने ए की तरफ से उसका क्रमांक निकाल लिया। और जब ऐसा करना हो तो 27 से माइनस कर दिया करो हमेशा दाएं की वैल्यू को। चलिए मैं क्वेश्चन चेंज कर दे रहा हूँ। जब आप लोगों को क्वेश्चन में 3 या उससे अधिक सीरीज दे रखी होंगी तब आप लोग कैसे आसानी के साथ में बाजी मार के जाओगे। ये वीडियो आप लोग को पसंद आ रही हो तो एक बार प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देंगे, शेयर भी कर देंगे अपने अपने दोस्तों के पास में। और मैं इसी प्रकार से आप लोगों को इसके प्रत्येक पार्ट पहुंचाऊंगा, एनोलॉजी के भी है ना, ब्लड रिलेशन के भी, प्रत्येक का पार्ट आप लोगों को मैं पहुंचाता रहूंगा। कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से छठे के दाएं चौथे के बाएं तीसरा अक्षर होगा? अब की बार बात है 3 की। चलो बात 3 की हो, बात 4 की हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। सबसे पहले आप लोग उस पॉइंट को लिखिए ऐसे क्वेश्चन में जिससे शुरुआत की गई है। शुरुआत की गई है बाएं से, तो बायां लिख दिया बाएं के बराबर, यानी कि उत्तर अब हम बाएं तरफ से ही कर देंगे जिससे शुरुआत होती है। ये इंटरेस्ट, ये ट्रिक इसीलिए काम आती है कि हमको उसी प्रकार से उसका उत्तर जो है वो कर देना होता है। इसने कहा है कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से छठा, तो बाएं से छठा लिख दिया जी बिल्कुल मैंने। अच्छा, बाएं से छठे के दाएं, अब देखिए ये बायां है ये दायां है, तो बाएं दाएं हमेशा क्या होते हैं? प्लस, तो हमेशा इसे जोड़ दो, 6 और 4 जुड़ जाएगा। अच्छा अब और देखो, इसने कहा है बाएं से छठे के दाएं चौथे के बाएं तीसरा। अच्छा, पहली बार बायां आया, दूसरी बार दायां आया, तीसरी बार बायां आया, तो देखिए बाएं दाएं आपस में जुड़ गए, लेकिन बाएं बाएं आपस में क्या होंगे? बाएं बाएं आपस में माइनस होंगे, तो यहां माइनस हो जाएगा आपका 3। क्लियर हो गया? हमें प्रायिकता इससे लेनी है और इसी से हमें 3 हो, 4 हो, 5 हो, जितने बाएं दाएं दे रखे हों सबसे हमें गणना पहले वाले को लेकर ही करनी है। पहले वाले को लिया हमने, बाएं दाएं आपस में जोड़ दिए। अच्छा, अगली कंडीशन पर लिखा हुआ बाएं, तो बाएं घट जाएगा क्योंकि बाएं बाएं आपस में घटते हैं, इस प्रकार से यहाँ 3 आ जाएगा। तो 6 4 10, 10 में से 3 गए तो 7 बचे। लेफ्ट से 7वां लेटर इसका उत्तर हो जाएगा, यानी 12वें नंबर में जी उत्तर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। याद रखना ये चीज़। चलिए मैं और सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों को। 13वां नंबर क्वेश्चन देखिए, कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से 7वें के दाएं छठे के दाएं चौथा अक्षर होगा?
जिससे शुरुआत हो उसे सबसे पहले लिख लो कि जी बाएं से हुई है शुरुआत, तो बाएं से सातवां, ये पहला लिख दिया मैंने। अच्छा, जिससे शुरुआत है उसी से हमें पूरा कार्य करना है क्वेश्चन में, बाएं से। अब बाएं में जितनी बार दाएं आया है वो जोड़ दो, जितनी बार क्वेश्चन में बाएं आए हैं वो घटा दो, क्योंकि बाएं से शुरुआत हुई है। बाएं से छठे, बाएं से सातवें के दाएं छठा, तो दायां आया है तो दायां जुड़ जाएगा। अगली बार आया है दायां, है ना, बाएं दाएं, फिर क्या हो जाएंगे, प्लस आपस में हो जाएंगे। इससे हम लोगों को गणना करनी है, ध्यान से देखिए। ये क्या है आपका, ये आपका पॉइंट है इस सवाल का, ये आधार है, जिससे शुरुआत हुई है वही आधार है। तो यहाँ हमने लेफ्ट लिख लिया, लेफ्ट, लेफ्ट से कौन सा नंबर, सातवां तो हमें लिखना ही लिखना है, लेफ्ट से सातवां। अच्छा, इसके साथ में अब बाएं के साथ में पहली बार आया दायां, तो दायां है तो जुड़ेगा, तो ये जोड़ दो जी। अच्छा, बाएं के साथ में दूसरी बार आया दायां, फिर आप कहेंगे बाएं दाएं आपस में जुड़ते हैं, तो फिर जोड़ दो इसे। 7 6 13 4 कितना हो जाएगा, 17। और 17 कौन सी तरफ से है, लेफ्ट तरफ से। लेफ्ट तरफ से 17वां नंबर देख लो, 17वें नंबर पे क्यू हो जाएगा, तो बिल्कुल आप लोगों का 13वें नंबर में सी ऑप्शन बिल्कुल सटीक आंसर के तौर पे माना जाएगा। अगला नंबर देख लीजिए, सवाल नंबर 14 है, बहुत ही बढ़िया सवाल है। कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से छठे के दाएं पांचवें के दाएं चौथे के बाएं तीसरा अक्षर होगा? अब आप लोग कहेंगे सर ये तो खिचड़ी पका दी। हाँ, ये शॉर्ट है, इनसे निकल सकते हैं। शुरुआत किससे हुई, सबसे पहले उसे लिखो। लेफ्ट से शुरुआत हुई जी सर, इसे लिखो। लेफ्ट से छठा लिख दिया जी बिल्कुल। अच्छा, बाएं और दाएं की बात हुई तो आप लोग कहेंगे जोड़ दो, जोड़ दिया जी। अच्छा, बाएं दाएं की बात करी, फिर मैंने जोड़ दिया। अब कहिए बाएं बाएं की बात गणना करनी है इसी से, तो मैं कहूँगा माइनस कर दो जी 3, है ना। आप लोग कहेंगे 6 5 11 और 4 15, 15 में से 3 गए तो कितने बचे, 12। लेफ्ट से 12वां लेटर कौन सा होता है, तो लेफ्ट से 12वां लेटर दोस्त एल होता है। तो इस प्रकार से इस सवाल का आसानी के साथ में हमने निकाल दिया कि जो एल है वो उत्तर बिल्कुल सही हो जाएगा। तो कभी भी कितने भी आ जाएं, गणना हमें हमेशा पहले वाले को लेके चलनी है, पहले वाले के हिसाब से गणना करनी है। पहले वाले में एल है तो अब इसी को देखो, ये दायां आया है तो ये जुड़ जाएगा, है ना, तो 6 + 5 हो जाएगा। इससे गणना करिए इसकी, ये बाएं में दायां फिर जुड़ जाएगा तो फिर जोड़ दो 4, बाएं और बाएं आपस में घट जाएंगे तो माइनस कर दो 3, है ना। तो ये चीज़ आप लोगों को लेके चलनी है, शुरुआत वाले पॉइंट को लेके आप लोगों को बिल्कुल भी भूल नहीं करनी है। सवाल नंबर 15 देखिए, और ये शायद आज की वीडियो का अंतिम सवाल होगा। इससे आगे का जो प्रोसेस है मैं वो आगे की क्लास में आप लोगों को सिखाने वाला हूँ। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स दीजिएगा भाई। तो कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला में दाएं से 10वें के दाएं छठे के बाएं पांचवें के बाएं चौथा अक्षर होगा? बताइए। इस क्वेश्चन में और उस क्वेश्चन में कुछ अंतर है क्या, या फिर सेम ही सवाल दे दिया बिल्कुल? अच्छा, अंतर है।
तो देखिए कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला में अब की बार शुरुआत करिए दाएं से, तो हम लोग लिखेंगे सर दाएं से शुरुआत हुई, राइट से, दाएं से 10वां लिख दिया जी मैंने। अच्छा दाएं से दाएं, आप देखिए दाएं से दाएं कौन सा लेटर अंग्रेजी वर्णमाला में दाएं से 10वें के दाएं, तो हम लोग कहते हैं दाएं दाएं घटते हैं, तो माइनस कर दो 6। अच्छा फिर दाएं बाएं आपस में क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा, तो जोड़ दो 5। दाएं बाएं आपस में क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा, तो जोड़ दो 4। इस प्रकार से जोड़ दो। अब प्लस प्लस जोड़ के माइनस हटा दो, प्लस के 10 ये रहे, है ना, 10 5 15 और 4 कितने हो गए 19, प्लस प्लस के 19 बैठेंगे, 19 माइनस 6 कितना हो जाएगा 13। और हमें चाहिए राइट से 13वां लेटर। आप लोग कहेंगे सर राइट से क्यों 13वां लेटर, ये जेड की तरफ से चल के आएंगे तो समय लग जाएगा। डायरेक्ट आप लोग 27 से ना माइनस कर लो इसे, 27 से आप लोगों ने 13 को माइनस किया, कितना आ गया 14। और 14 नंबर पे क्या होता है दोस्त, एन, और एन ही इस सवाल का बिल्कुल राइट उत्तर होगा। आशा करता हूँ इस टाइप के क्वेश्चन को आप लोग छोड़ोगे नहीं, चाहे आपसे 2 पूछे, चाहे आपसे 3 पूछे, चाहे आपसे 4 पूछे, चाहे आपसे 5 पूछे, सबसे पहले उसे ले लेना है जो सबसे पहले शुरुआत जिससे हुई है, सवाल की शुरुआत जिससे हुई है। जैसे कि यहाँ दाएं से शुरुआत हुई है सवाल की, तो दायां लिख लिया। अब इसी के अकॉर्डिंग काउंट करेंगे हम। अगर दाएं दाएं हैं कभी तो दाएं दाएं हुए माइनस कर दिया, दाएं बाएं हुए प्लस कर दिया, दाएं बाएं हुए प्लस कर दिया। इस टाइप को हम लोग लेकर चलते हैं तो आसानी के इन सवालों को हम मोर बना सकते हैं, वरना ये ऐसे सवाल हैं ABCD लिखोगे, ABCD लिख के फिर ये तुम्हारा मोर बना के चले जाएंगे। इससे आगे का कार्य अगली वीडियो में रहेगा। इसी प्रकार से मैं आप लोग को शॉर्ट ट्रिक के साथ में प्रत्येक एक्सरसाइज की वीडियो देने की कोशिश करूंगा। फिलहाल जय हिंद, वंदे मातरम। इस वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा।